हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि इंडियन आर्मी में जो भर्तियां पोस्टपोन्ड की गई थी लॉकडाउन के कारण और जो भर्तियां बंद कर दी गई थी, वो भर्तियां दोस्तों फिर से स्टार्ट हो चुकी हैं। तो बहुत दिनों से दोस्तों इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर उन भर्तियों की जो है वो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। तो कौन-कौन सी भर्तियों के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं और दोस्तों आपके लिए ये वीडियो बनाने का मकसद है कि आपके लिए जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स अपने साथ रखने हैं वो मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो एक छोटी सी नज़र डाल लेते हैं दोस्तों कि कौन-कौन सी भर्तियां स्टार्ट हो चुकी हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, army recruiting office, army recruiting rally for soldier technical at Paidal ground, ठीक है, मंडी हिमाचल प्रदेश में है। उसके बाद में ये भी हिमाचल प्रदेश में है। उसके बाद में दोस्तों ये भी हिमाचल प्रदेश में भर्ती निकली हुई है। उसके बाद में दोस्तों पूरी ऑल इंडिया के लिए एक वुमेन मिलिट्री पुलिस यानी कि महिलाओं के लिए यहाँ पर भर्ती निकली हुई है 2020-21। उसके बाद में बेंगलोर में निकली हुई है दोस्तों, पालमपुर में निकली हुई है 18 सितंबर से 28 सितंबर तक। उसके बाद में एआर कोटा में निकली हुई है। ऐसे बहुत सारी भर्तियाँ निकली हुई हैं दोस्तों जो कि जिनके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। तो अभी यहाँ पर आप लोगों को प्रॉब्लम क्या आ रही है कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते समय डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रखने हैं, तो वो मैं आपके लिए आज बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, ये देख सकते हैं documents to be prepared before online registration, ठीक है। तो आपके लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट रखने हैं अपने पास में वो मैं आपके लिए आज बताने वाला हूँ। जब भी आप अपने मोबाइल से ऑनलाइन आवेदन कर रहे हैं या फिर आप किसी कैफ़े पे जा रहे हैं तो आपके लिए ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं, कुछ डिटेल्स है, इनके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो दोस्तों मैं हूँ शिवा और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel ShivaOnlineClasses. वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों documents required for online application, online application fill up करते समय आपके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी वो मैं आपके लिए आज डिटेल में ए टू जेड बताने वाला हूँ। तो सबसे नंबर वन पे दोस्तों है, यहाँ पर ये टोटल सात डॉक्यूमेंट दिए गए हैं जो कि आपके लिए अपने पास में रखनी है, ठीक है। सबसे पहले है दोस्तों matric certificate. The following details will be filled strictly as per matric certificate, ठीक है। तो जो कुछ नीचे डिटेल दी गई है ये डिटेल आपके लिए अपने जो आप टेंथ क्लास की मार्कशीट है उसके हिसाब से आपके लिए इस एप्लीकेशन फॉर्म में फिलअप करना है, ठीक है। तो सबसे पहले है कैंडिडेट नेम। आपके नेम की एक एक स्पेलिंग ठीक होनी चाहिए as per your matric certificate.
आपके फादर का नाम, आपके फादर का नाम बिल्कुल एक एक स्पेलिंग ठीक होने चाहिए। आर्मी में दोस्तों स्पेलिंग का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। अगर आपने एक भी स्पेलिंग गलत की तो आपका जो फॉर्म है वो आप कैंसिल हो जाएगा और आपके लिए एडमिट कार्ड नहीं मिल पाएगा, जिससे क्या है आप भर्ती से वंचित हो जाएंगे। उसके बाद में है मदर्स नेम, तो मदर भी, मदर का नाम भी आपके लिए जो आपके मार्कशीट पे अंकित है सेम टू सेम वही भरना है। उसके बाद में है डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर आपको अपनी बिल्कुल करेक्ट डेट ऑफ बर्थ भरनी है, बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। उसके बाद में है दोस्तों matric certificate number as issued by education board. एक दोस्तों आपको जो मार्कशीट नंबर होता है, ठीक है, जो कि आपकी मार्कशीट पे राइट टॉप कॉर्नर पे छपा हुआ होता है, वहाँ से आपको मैट्रिक सर्टिफिकेट का नंबर फिलअप कर देना है। एक चीज़ हो गई। नंबर बात करते हैं दूसरी चीज़ की, वैलिड ईमेल एड्रेस। अब ईमेल एड्रेस वैलिड आपका क्यों होना चाहिए वो मैं आपके लिए बताने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों जो आपका एडमिट कार्ड है वो आपके ईमेल एड्रेस पे ही आता है, ठीक है। तो इसलिए आपके लिए ऐसा ईमेल एड्रेस डालना चाहिए जिसका आपको पासवर्ड पता हो और वो ईमेल आईडी एक्टिव हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम each candidates is required to have personal email ID which will be her which will be his user ID, ठीक है, जो कि आपकी यूजर आईडी होगी, आपकी ईमेल आईडी ही। All message will be sent to the email ID regarding short listing, call ups, joining instruction oblique result. तो दोस्तों यहाँ पर ईमेल आईडी दो तरीके से महत्वपूर्ण है। एक तो आपकी वो यूज़र आईडी हो जाएगी, जब भी आप अपना एडमिट कार्ड download करेंगे तो अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद ही आप अपना एडमिट कार्ड को download कर पाएंगे। दूसरा क्या है दोस्तों, जो भी मैसेजेस होंगे आपके लिए आर्मी की तरफ से आएंगे, जैसे कि आपकी short listing, call letter, admit card, joining instruction और रिजल्ट, ये सब के सब जो हैं वो आपके ईमेल आईडी पे ही आने वाले हैं। तो इसलिए ईमेल आईडी आपकी वैलिड होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम मोबाइल नंबर की। अब मोबाइल नंबर क्यों ज़रूरी है, ठीक है, मोबाइल नंबर भी मैं आपके लिए बताने वाला हूँ। आपके पास में मोबाइल नंबर होना चाहिए बिल्कुल करेक्ट। मोबाइल नंबर तो आजकल सभी के पास में है, इसलिए अपना सही मोबाइल नंबर ही देना। तो each candidate will be required to have an individual mobile number. Sharing of mobile number between candidates will not be permitted, ठीक है। ओटीपी की and other messages will send to mobile number, ठीक है। जैसे आपकी ईमेल आईडी पे कुछ मैसेजेस आएंगे उसी तरह से आपकी ईमेल आईडी पे वो सॉरी मोबाइल नंबर पर भी कुछ ओटीपी और आपके जो मैसेजेस वो है भेजे जाएंगे। तो इसलिए करेक्ट मोबाइल नंबर डालना चाहेंगे। उसके बाद में है दोस्तों details about your state, district and tehsil oblique block of domicile only for JCO oblique OR enrolment application. तो दोस्तों अगर आप आर्मी में एप्लीकेशन भर रहे हैं ऑफिसर को छोड़ के, जेसीओ हो या फिर ओआर हो, तो उसके लिए आपको आपके स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और तहसील, ब्लॉक और पब्लिक डोमिसाइल, ये आपके पास में क्या है डिटेल्स होनी चाहिए। तो ये डिटेल्स आपको कहाँ मिलेगी, आपका जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट होता है वो आपके पास में होना चाहिए, उसमें पूरी डिटेल मिल जाएगी आपकी, तहसील, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, आपको सब कुछ इसमें देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपको क्या है, अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेके जाना है अगर आप कैफ़े पे जा रहे हैं तो, ठीक है। वो क्या करेगा, आपका फ़ोटो के लिए स्कैन करेगा और जेपीजी फॉर्मेट में उसको कन्वर्ट कर लेगा और फ़ोटो का जो साइज होगा वो 10 से 20 केबी का होना चाहिए। तो आपके लिए क्या है दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल से कर रहे हैं तो आप भी आजकल बहुत सारे प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन हैं, मोबाइल से अपने पासपोर्ट साइज का एक फ़ोटो का एक फ़ोटो खींचिए, उस एप्लीकेशन से उसको जेपीजी फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लीजिए और उसके साइज 10 से 20 केबी ही होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में है दोस्तों आपका scan photo of signature of size between 5 से 10 K B in JPG format, this photo will be uploaded on the application form, ठीक है। तो आपके पास में आपका एक सिग्नेचर होना चाहिए, सिग्नेचर का किसी भी पेपर पर आपने सिग्नेचर किया, उसका कैफ़े वाला होगा तो वो कर लेगा, अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, अगर आप मोबाइल से एप्लीकेशन फिलअप कर रहे हैं तो आप अपने एक वाइट पेपर पर आप सिग्नेचर कीजिए, उसका फ़ोटो लीजिए और उसको जेपीजी में कन्वर्ट कर लीजिए, ठीक है। जैसे कि मैंने ऊपर बताया, एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसको जेपीजी में कन्वर्ट कर लीजिए, लेकिन ध्यान में रखने वाली बात यह है कि उसका जो साइज़ होगा वो 5 से 10 केबी के बीच में होना चाहिए, उसको भी अपलोड किया जाएगा आपका, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों लास्ट नंबर पे आता है यहाँ पे details, detailed marksheet of class 10th and other higher education qualification required to be filled in the application form as per the eligibility criteria of the category oblique entry applied for. ये बहुत अच्छी चीज़ है दोस्तों। आपके लिए क्या करना, अगर आप जीडी क्लर्क किसी में भी आप अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो आपके पास में क्या है, टेंथ क्लास की आपकी मार्कशीट होनी चाहिए, डिटेल्ड मार्कशीट, जिससे क्या है आपके नंबर पूरे के पूरे उसमें भरे जाएंगे, ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म में। और हायर एजुकेशन, मान लीजिए आपने ट्वेल्थ किया है, आपने ग्रेजुएशन किया है, तो पूरे की पूरी मार्कशीट आपके साथ में होना चाहिए, जिससे क्या है आपके जो नंबर्स होते हैं वो इसमें एप्लीकेशन फॉर्म में एक एक सब्जेक्ट के नंबर फिलअप किए जाते हैं। तो दोस्तों ये डॉक्यूमेंट्स हैं जो आप किसी भी प्रकार की जॉब, मतलब जेसीओ ऑब्लिक ओआर, किसी भी प्रकार की जॉब में आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपके लिए यही जो है वो डॉक्यूमेंट लगाने की आवश्यकता है, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक आप देखेंगे ये जो डॉक्यूमेंट दिए जा रहे हैं मैंने बताए हैं दोस्तों आपके लिए, ये डिटेल्स आपके पास में होना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये डिटेल है जो आपके पास में होना ज़रूरी है।
online application fill up करते समय। और कुछ नहीं ज़रूरत है, बस इतनी डिटेल आपके पास में हो, आपके एप्लीकेशन online ऑटोमेटिकली फिलअप आप कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कल की वीडियो में हम आपके लिए बताएंगे कि आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना कैसे है। यहाँ पर दोस्तों स्टेप बाय स्टेप मैं किसी भी भर्ती का एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करके दिखाऊंगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों उसका Admit Card कैसे download करने हैं वो भी मैं आपके लिए बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है कल के भी, इसलिए दोस्तों अगर Channel पर नए हैं, Channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो Channel को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो और सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube Channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। और दोस्तों एक चीज़ आपको मैं और बता देना चाहता हूँ, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है रजिस्ट्रेशन करते समय तो आप मुझसे कमेंट करके अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बहुत हो गया आज की वीडियो में, कल मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में।